एक बड़ी खबर nikki yadav murder case से जुड़ी हुई खबर। निक्की के फ्लैट पर साहिल को पुलिस द्वारा ले जाया जाएगा। वहीं sahil gehlot की शादी की भी कुछ तस्वीरें इस वक्त सामने आई हैं। साहिल ने निक्की की हत्या के दिन ही शादी की थी। शादी की तस्वीरों में आप देख पाएंगे कि sahil gehlot कितना बेखौफ दिख रहा है, जैसे उसने कुछ किया ही ना हो, वो भी इतना सनसनीखेज वारदात को अंजाम दिया ही ना हो। ये तस्वीरें उस दरिंदे की देखिए जिसने 5 साल से अपने साथ लिव इन में रह रही अपनी गर्लफ्रेंड की मर्डर हत्या कर फ्रिज में उसके शरीर को रख दिया और फिर ठीक उसके कुछ घंटे बाद जाकर ये शख्स किसी और लड़की से शादी कर लेता है। आपको बता दें पूरा मामला अब सामने आ चुका है और आज निक्की के फ्लैट पर आरोपी को ले जाया जाएगा। वहीं nikki murder case में डीसीपी क्राइम का क्या कहना है ये आपको सुनाते हैं।
मर्डर केस में लगातार नए नए खुलासे हो रहे हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ डीसीपी क्राइम सतीश कुमार जी हैं। सर, आज आरोपी की 5 दिन की रिमांड मिली है। अब रिमांड में किन चीज़ों पर ध्यान दिया जाएगा, किन इन्वेस्टिगेशन किस दिशा में आगे जाएगी?
रिमांड में जो अभियुक्त ने अपनी स्टेटमेंट दी है, वक्तव्य दिया है, उसको हम वेरीफाई कर रहे हैं। जो 40 किलोमीटर का रूट है जिसमें पीड़िता और अभियुक्त दोनों साथ थे गाड़ी में, उस रूट को दोबारा रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। सीसीटीवी फुटेज देखी जा रही है, कोई आई विटनेस अगर मिलता है तो उसकी खोज की जा रही है। जितने भी टेक्निकल एविडेंस है, फिजिकल एविडेंस है, उनको हम कलेक्ट कर रहे हैं। पोस्टमार्टम आज हो गया है, तो अब तक अनुसंधान में हम ये कर पाए हैं।
सर, शुरुआती जांच में सामने आया था कि 22 दिसंबर को इसका रिश्ता पक्का हो गया है, तो 5-6 महीने तक ये लगातार जो निक्की है उसे छुपाता रहा कि उसकी शादी पक्की हो गई है
हमारी जांच के अनुसार निक्की को 9 तारीख को ही पता चला है कि इसकी शादी फिक्स हो गई है,
और अगले दिन शादी है।
अगले दिन शादी है।
तो निक्की, इसने क्या बताया अभी तक जांच में? निक्की मना कर रही थी शादी करने के लिए, ये निक्की शादी करना चाहती थी, क्या इनका दोनों का आगे का प्लान था?
हाँ जी बिल्कुल, ये 2018 से दोनों में दोस्ती थी, मित्रता थी और निक्की इस बात से नाराज़ थी कि ये शादी कहीं और कर रहा है, तो इस बात पे ही मनमुटाव हुआ है, इसी बात पे बहस हुई है, लड़ाई हुई है।
जब ये लाश को इसने मित्राओ गांव के अंदर छुपाया तो वहां पे लाश को छोड़ के गायब भी रहा या लगातार वहां पे आता जाता रहा?
ये डेली वहाँ पे जाता था क्योंकि इसने बाहर से लॉक लगा रखा था अपने ढाबे पे, तो देखने के लिए जाता था कि कोई आ रहा है नहीं आ रहा। तो इसने 4 दिन तक ऐसा किया है।
सर, आखिरी सवाल, अभी तक की जांच में क्या इसने बताया कि इनके रिलेशनशिप कैसा था? तनावपूर्ण था या काफी सौहार्दपूर्ण रिलेशनशिप था? किस तरीके का रिलेशनशिप था दोनों के बीच में अभी तक?
ऑन रिकॉर्ड अभी तक ऐसा कुछ नहीं आया कि इनके बीच में कभी पहले लड़ाई हुई हो तो कोई PCR call हुई हो, कोई पुलिस को कोई कंप्लेन दी गई हो, कोई दरख्वास्त दी गई हो, ऐसा अभी तक नहीं आया कुछ भी सामने।
धन्यवाद। तो यह डीसीपी क्राइम जो बता रहे हैं कि मल्टीपल टीम्स इस वक्त काम कर रही हैं और लगातार उन तथ्यों को खोजने की कोशिश कर रहे हैं जो पुलिस के लिए अभी सवाल बने हुए हैं। कैमरामैन दिलीप अवस्थी के साथ Mohit Om, Times Now Bharat, Delhi.
Crime branch ने क्या कहा यह आपने सुना, लेकिन पीड़िता जो थी nikki yadav के पिता से भी times now Navbharat संवाददाता ने खास बातचीत की। उन्होंने सनसनीखेज हत्याकांड पर क्या कहा यह भी आप सुनिए।
कब पता चला आपको कि आपकी बच्ची गायब है?
सर हमारे को सैटरडे को पता चला है।
जी, और आपको कभी पता था इस आरोपी के बारे में?
नहीं जी, हमें कुछ नहीं पता था।
कभी निक्की की बात हुई आपसे इस बारे में कि कोई दोस्त है उसका जो जानता है?
नहीं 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 हुई।
कैसी सजा चाहते हैं इस टाइप के? एक ही दिन बाद उसे शादी भी की, इतना घटिया काम कोई कैसे कर सकता है?
सर हम तो यही चाहते हैं कि उसको सजाए मौत मिले बस।
जी, अभी कौन कौन है आपके परिवार में?
मेरे परिवार के सारे परिवार के मेरे सब यही हैं।
जी, कब से निक्की घर से बाहर रहती थी? 2018 की बात चल रही है।
ये 5 साल से घर से बाहर थी।
क्या बनना चाहती थी वो?
वो प्रोफेसर बनना चाहती थी PhD करके।
हाँ, और अभी हाल फिलहाल में कब गई थी घर वो?
अभी 25 दिन पहले गई थी।
तो आप लोगों को कैसे पता चला कि ऐसी घटना हो चुकी है?
हमारे को तो जब उसका फ़ोन स्विच ऑफ जा रहा था तब हमने उसका नंबर निकाला कहीं से, तब जाके पता लगा।
तो तब तक घर कब से फोन बंद हो रहा था आपका? उनका
उनका फ़ोन बंद फ्राइडे से था।
फ्राइडे से ही बंद था, तभी आप लोगों को शक हुआ।
हाँ,
अभी आप पोस्टमार्टम के लिए जा रहे हैं, पुलिस से आपकी क्या बात हुई है?
पुलिस की हमारा पूरा सहयोग कर रही है।
जी
दिल्ली पुलिस की का हमारे साथ पूरा सहयोग है।
जी,
वो पोस्टमार्टम के लिए हमारे को लेके जा रहे हैं।
लेकिन एक के बाद एक बच्चियों की हत्या हो रही है, फ्रेश में बॉडी डाल दिए दे रहे हैं आरोपी, आपको नहीं लगता है कि इस टाइप की घटना के लिए कुछ कड़ा कदम उठाना चाहिए?
हाँ जी, बिल्कुल उठाना चाहिए सर।
निक्की के पिता से ये बातचीत आपने सुनी। मोहित ओम्बे हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। मोहित, जिस तरह से दिल्ली एक के बाद एक मोहब्बत में मर्डर मिस्ट्री से दहल उठा है और उसके बाद अब ये वाकया सामने आया, निक्की की मौत को लेकर साहिल से पूछताछ में और कौन कौन से चौंका देने वाले तथ्य सामने आए हैं?
देखिए निखिल के जो अभी तक sahil gehlot से पूछताछ हुई है उसमें सबसे बड़ी बात ये निकल कर आई है कि उसको निक्की की हत्या करने का कोई पछतावा नहीं है। उसने निक्की की हत्या करके उसकी लाश को छुपाई और उसी दिन उसने अपनी शादी की और अगले दिन वो अपनी नॉर्मल लाइफ जीने लगा। दिल्ली पुलिस की सीक्रेट टीम को ये एक जानकारी मिली थी कि इस तरीके की एक वारदात हुई है जिसमें लड़की के साथ कोई ऐसी घटना हुई है। दिल्ली पुलिस ने इस पूरी जानकारी को क्रैक किया और क्रैक करते हुए मित्राओं गांव पहुंची, वहां पर साहिल को हिरासत में लिया। उससे जब पूछताछ की गई तो उसने बताया कि उसने निक्की की हत्या की है। पुलिस अब कई एविडेंस पे आगे काम कर रही है क्योंकि पुलिस के लिए कई एविडेंस सामने आने बहुत जरूरी है, खासकर से वो सीसीटीवी कैमरा जिसके अंदर निक्की जिंदा दिख रही है। क्योंकि दिल्ली पुलिस के मुताबिक साहिल से पूछताछ में यह निकल के सामने आया है उसने 10 तारीख की सुबह 8 से 9 बजे कश्मीरी गेट इलाके में उसकी हत्या की है। लेकिन पुलिस का कहना है कि जब तक उनको कोई सीसीटीवी ऐसा नहीं मिल जाता जिसमें पता लग सका है निक्की कब तक जिंदा थी, तो वो उनके लिए जांच में लेना बहुत जरूरी है। और इसके अलावा दिल्ली पुलिस पूरा रूट जो है 40 किलोमीटर का जो उत्तम नगर से लेकर मित्राऊ गांव तक का था, उस रूट को पूरा दिल्ली पुलिस खंगाल रही है। जब मित्राऊ गांव में 9 फरवरी की रात 1 बजे जो साहिल है वो निक्की के जो फ्लैट उत्तम नगर में वहां पहुंचा था और वहां से वो निजामुद्दीन गए थे। इनका दिल्ली से बाहर जाने का प्लान था क्योंकि निक्की को नहीं पता था कि साहिल की सगाई हो रही है, उसकी शादी होनी है। निक्की ने 10 तारीख को अपने अकेले गोवा जाने की टिकट कराई थी और जिस रात को निक्की के पास साहिल।
नजर बनाए रखिएगा मोहित, अपडेट्स लेते रहेंगे। बहरहाल इस पूरे मामले में अब देखिए पुलिस की जांच जारी है, आरोपी सलाखों के पीछे है, लेकिन कार्रवाई क्या होती है ये हम आपको बताएंगे।